साथियों देश ने करोना के खिलाब अब तक बहुत मजबूती से और बहुत धैरिय से लड़ाई लड़ी है इसका स्रे आप सभी को सभी देश वास्यों को ही जाता है अनुशाशन और धैरिय के साथ करोना से लड़ते हुए आप देश को यहां तक लाए हैं मुझे विश्वास है जन भागीदारी की ताकत से हम करोना के इस तुफान को भी परास्त कर पाएंगे आज हम अपने चारों और देख रहे हैं कि कैसे कई लोग कई सामाजिक समस्ताएं जरूरत मंदों तक मदद पहुंचाने में दिन राज जुटे हैं दवाई पहुंचाना हो खाने या रहने की व्यवस्ता करनी हो लोग पूरे मनोयोग के साथ काम कर रहे हैं मैं इन सभी के सेवाभाव को आदर पुर्वक नमन करता हूं और देश्वाश्यों से अपील करता हूं कि अधिक से अधिक मात्रा में इस संकट की घड़ी में देश्वाशी आगे आएं और जरूरत मंदों तक मदद पहुंचाएं समाज के पुर्शार्थ और सेवा के संकल्प से ही हम ये लड़ाई जीत पाएंगे मेरा युवा साथ्यों से अनुरोध है कि अपनी सोसाइटी में, मौले में, एपार्टमेंट्स में चोटी-चोटी कमीटियां बनाकर कोवीड अनुसासंग पालन करवाने में मदद करें हम ऐसा करेंगे तो सरकारों को न कभी कंट्रेनमेंट जोन लगाने की जरूरत पड़ेगी न कर्भी लगाने की जरूरत पड़ेगी और लॉकडाउन का तो सवाली नहीं उड़ता है पहलाने के लिए मेरे बाल मित्रों ने बहुत मदद की दी छोटे छोटे बालक पांच वी साथ वी आँच वी दस वी में पढ़ने वाले उन्होंने घर के लोगों को समझाया था मनाया था उन्होंने बड़ों को भी स्वच्छता का संदेश दिया था आज मैं फिर अपने बा बाल मित्रों से एक बात विशेश तोर पर कहना चाहता हूं मेरे बाल मित्र गर में ऐसा माहुल बनाए कि बीना काम बीना काराण घर के लोग गर से बाहर न निकले आपकी जीद बहुत बड़ा प्रणा मिला सकती है प्रचार माध्यमों से भी मेरी प्रार्थना है कि ऐसे संकट की घरी में वो लोगों को सतर्क और जागरुक करने के लिए जो प्रयास कर रहे हैं उसे और बढ़ाएं इसके साथ ही इसके लिए भी काम करें कि डर का माहोर कम हो सके लोग अफ़ा और ब्रह्म में न आए साथियों आज की स्थिती में हमें देश को लॉग डाउन से बचाना है मैं राज्यों से भी अनुरोद करूंगा कि वो लॉग डाउन को अंतिम विकल्प के रूप में ही इस्तेमाल करें लॉग डाउन से बचने की भरपूर कोशिश करनी है और माइक्रो कंटेंडमेंट जोन पर ही ध्यान के इंद्रित करना है हम अपनी अर्थववस्ता की सहथ भी सुधारेंगे और देश वास्यों की सहथ का भी ध्यान रखेंगे